Good morning students, welcome back to my channel study with Abhimaan. So आज मैं आप लोगों के लिए UP polytechnic entrance exam 2023 के लिए यानी 2023 के लिए मैथमेटिक्स के यानी गणित के मोस्ट इम्पॉर्टेंट चैप्टर्स की लिस्ट लेकर आया हूँ। सो, आज की इस वीडियो में मैं आप सभी स्टूडेंट्स को यहाँ पे मैथमेटिक्स यानी गणित के मोस्ट इम्पॉर्टेंट चैप्टर्स की लिस्ट बताने वाला हूँ। और अगर बचे हुए दिनों में आप लोग इन चैप्टर्स को अच्छे से पढ़ लेंगे, इनका रिवीजन कर लेंगे, तो मैक्सिमम क्वेश्चंस आप लोगों को आपके एंट्रेंस एग्जाम में इन्हीं चैप्टर से देखने को मिलेंगे। तो जैसा कि आप सभी स्टूडेंट्स जानते हैं कि अब आप लोगों के एंट्रेंस एग्जाम में ज़्यादा टाइम नहीं बचा हुआ है। मैंने आप लोगों को एंट्रेंस एग्जाम की डेट के बारे में पहले ही बता दिया है कि 20 जून 2023 से लेकर के 30 जून 2023 के बीच में आप लोगों का एंट्रेंस एग्जाम हो जाएगा। सो चलिए फिर आज की इस वीडियो को स्टार्ट करते हैं। आज की इस वीडियो में मैं आप लोगों को यहाँ पे मैथमेटिक्स के मोस्ट इंपॉर्टेंट चैप्टर्स के बारे में बताने वाला हूँ। वीडियो को आप लोग स्टार्टिंग से लेके एंड तक जरूर देखिएगा, एक भी पॉइंट आप लोग मिस मत कीजिएगा। और साथ ही साथ मैं आप लोगों को ये भी बताऊंगा कि किस चैप्टर से आप लोगों के एंट्रेंस एग्जाम में कितने क्वेश्चंस पूछे जा सकते हैं, ये भी आप लोग नोट करते हुए चलिएगा। तो चलिए वीडियो को स्टार्ट करते हैं। तो जैसा कि आप लोग देख पा रहे होंगे, चैप्टर नंबर फर्स्ट आप लोगों को अपनी स्क्रीन के ऊपर दिख रहा होगा। चैप्टर का नाम है केंद्रीय प्रवृत्ति की मापे, जिसे हम इंग्लिश में बोलते हैं मेजर्स ऑफ सेंट्रल टेंडेंसी। तो मैं आप सभी स्टूडेंट्स को बता दूं कि इस चैप्टर से आप लोगों के एंट्रेंस एग्जाम में हर एक साल क्वेश्चन पूछा जाता है। दो क्वेश्चन तो आप लोगों का फिक्स है, हंड्रेड परसेंट दो क्वेश्चन आप लोगों को इस चैप्टर से देखने को मिलेंगे। और कभी-कभी क्या होता है, इस चैप्टर से आप लोगों के एंट्रेंस एग्जाम में तीन क्वेश्चन या फिर चार क्वेश्चन भी पूछ लिया जाता है। अगर आप यूपी Polytechnic Entrance Exam 2020 यानी 2020 का क्वेश्चन पेपर चेक करेंगे तो आप लोगों को देखने को मिलेगा कि इस चैप्टर से आप लोगों के एंट्रेंस एग्जाम में तीन क्वेश्चन पूछा गया था और कभी-कभी तो चार क्वेश्चन भी पूछ लिया जाता है। तो इस चैप्टर को आप लोग जरूर प्रिपेयर कर लीजिएगा। यहाँ से आपके एंट्रेंस एग्जाम में दो क्वेश्चन तो आपके फिक्स हैं और दो से ज़्यादा क्वेश्चन भी पूछे जा सकते हैं। और मैं आप सभी स्टूडेंट्स को बता दूं कि ये चैप्टर मैंने आप लोगों का पहले ही कंप्लीट करवा दिया है, एक एक क्वेश्चन मैंने सॉल्व कराया है और जिस टाइप के क्वेश्चन सॉल्व कराए हैं सेम टू सेम वही क्वेश्चंस आप लोगों के एग्जाम में पूछे जाते हैं। आप लोग चैनल पर जाइएगा, यूपी Polytechnic Entrance Exam 2023 की मैथमेटिक्स की यानी गणित की प्लेलिस्ट को चेक कर लीजिएगा, वहां पे आपको इस चैप्टर की सभी वीडियोस लाइन से मिल जाएंगी। और जितने क्वेश्चन मैंने कराए हैं अगर उतने ही आप सॉल्व कर लेंगे तो वहीं से आपको आपके एंट्रेंस एग्जाम में क्वेश्चन मिल जाएंगे, क्योंकि पूरा चैप्टर मैंने आपका ये कंप्लीट करवाया हुआ है। अब इसके बाद देखेंगे Next chapter, chapter number second, यहाँ पे क्या लिखा है, सरल रेखा, जिसको हम इंग्लिश में क्या बोलते हैं, स्ट्रेट लाइंस बोलते हैं। तो मैं आपको बता दूं, इस चैप्टर से भी आप लोगों के एंट्रेंस एग्जाम में हर एक साल क्वेश्चन पूछा जाता है। कभी-कभी क्या होता है कि इस चैप्टर से एक क्वेश्चन ही पूछा जाता है, लेकिन आपके मान के चलिएगा कि इस चैप्टर से आप लोगों के एंट्रेंस एग्जाम में दो क्वेश्चन जरूर पूछे जाएंगे। और इस चैप्टर से आप लोगों के एंट्रेंस एग्जाम में फॉर्मूला भी पूछा जाता है, ध्यान रखिएगा। मैं आप सभी स्टूडेंट्स को बता दूं कि ये भी चैप्टर मैंने आप लोगों का कंप्लीटली फिनिश कराया है और विथ फॉर्मूला भी बताया हुआ है, यानी फॉर्मूले भी मैंने आपको बता दिए हैं जो आपके एंट्रेंस एग्जाम में पूछे जा सकते हैं। तो इस चैप्टर को भी आप लोग पढ़ लीजिएगा, दो क्वेश्चन आपको जरूर देखने को मिलेगा। चैनल पर जाइएगा, 2023 की मैथमेटिक्स की प्लेलिस्ट को चेक कर लीजिएगा, यूपी Polytechnic Entrance Exam वाली, वहां पे आपको इस चैप्टर की सभी वीडियोस मिल जाएंगी। और प्लस जो मैंने आपको फॉर्मूला बताए हुए हैं उनको जरूर लर्न कर लीजिएगा, क्योंकि इस चैप्टर से आपके एंट्रेंस एग्जाम में फॉर्मूला जरूर पूछा जाता है। अब देखेंगे इसके बाद नेक्स्ट चैप्टर। तो देखिए चैप्टर नंबर थ्री, आप लोगों को यहाँ पे दो अलग-अलग चैप्टर देखने को मिल रहे होंगे। एक तो आपका चैप्टर है वर्गमूल एवं घनमूल, ठीक है, जो कि आपका मैथमेटिक्स का चैप्टर नंबर फर्स्ट है, जो कि बहुत पहले ही मैंने आप लोगों का कंप्लीट करवा दिया है। और यहाँ पे लिखा है घातांक एवं करणी, जो कि आपका मैथमेटिक्स का चैप्टर नंबर सेकंड है आपके सिलेबस का। तो मैं आपको बता दूं, अगर इन दोनों चैप्टर को मिला दिया जाए तो आप लोगों के एंट्रेंस एग्जाम में तीन से चार क्वेश्चंस पूछे जाते हैं। ध्यान रखिएगा, कम से कम तीन क्वेश्चन तो आपके पूछे ही जाएंगे इन दोनों चैप्टर्स को मिला करके। और मैं आपको बता दूं, ये दोनों ही चैप्टर मैंने आपके कंप्लीट करवा दिए हैं, एक एक क्वेश्चन मैंने सॉल्व कराया है। अगर आपने पढ़ा है तो बड़े आसानी से एंट्रेंस एग्जाम में क्वेश्चंस को सॉल्व कर पाएंगे, क्योंकि जिस पैटर्न के क्वेश्चन मैंने आपको सॉल्व कराए हैं सेम टू सेम वही क्वेश्चंस आपको देखने को मिलेंगे। तो दोनों चैप्टर को मिला दिया जाए तो यहाँ से आप लोगों को मैक्सिमम तीन क्वेश्चन या फिर कभी-कभी चार क्वेश्चन भी पूछ लिया जाता है, ध्यान रखिएगा। तो ये दोनों ही चैप्टर आप लोगों को अच्छे से कंप्लीट कर लेना है। इसीलिए मैं आपको नंबर ऑफ क्वेश्चन भी बता दे रहा हूं कि हाँ इतने इतने क्वेश्चंस पूछे जा सकते हैं, ठीक है। अब इसके बाद देखेंगे next chapter, chapter number four. Chapter number four यहाँ पे है प्रतिशतता एवं लाभ हानि एवं बट्टा। ये भी चैप्टर्स आप लोगों के दो अलग-अलग चैप्टर्स हैं। अब मैंने यहाँ पे इन दोनों चैप्टर्स को एक में करके क्यों लिखा है, क्योंकि मैं आपको बता दूं इन दोनों चैप्टर से आप लोगों के एंट्रेंस एग्जाम में अगर मैक्सिमम क्वेश्चन पूछा जाएगा तो कम से कम यहाँ पे आप मान के चलिएगा दो क्वेश्चन से ज़्यादा आपसे नहीं पूछे जाएंगे। और कभी-कभी क्या होता है, केवल प्रतिशतता से ही आपके एंट्रेंस एग्जाम में क्वेश्चन पूछा जाता है, लाभ हानि एवं बट्टा से नहीं पूछा जाता है, ठीक है। तो मैं आपको यही रिकमेंड करूंगा कि इन दोनों चैप्टर्स में से परसेंटेज वाले चैप्टर को आप लोग अच्छे से पढ़ लीजिएगा, क्योंकि यहाँ से आप लोगों के एंट्रेंस एग्जाम में ज़्यादा क्वेश्चन पूछा जाता है। और बात किया जाए यहाँ पे लाभ हानि एवं बट्टा इस वाले चैप्टर की, तो यहाँ पे मैं आपको बता दूं एक साल क्वेश्चन पूछा जाता है, एक साल नहीं पूछा जाता, यानी यहाँ से क्वेश्चंस आपके कम आते हैं। लेकिन परसेंटेज वाले चैप्टर से आपके एंट्रेंस एग्जाम में ज़्यादा क्वेश्चंस पूछे आते हैं। तो आप प्रतिशतता वाले चैप्टर को अच्छे से प्रिपेयर कर लीजिएगा। और अगर आपके पास टाइम है तो लाभ हानि एवं बट्टा ये भी चैप्टर आप लोग एक बार देख लीजिएगा, वो भी बेसिक क्वेश्चंस, ज़्यादा हाई लेवल के क्वेश्चंस आपको देखने की ज़रूरत नहीं है क्योंकि पूछे ही नहीं जाते हैं, ध्यान रखिएगा, ठीक है। और मैं आपको बता दूं ये दोनों ही चैप्टर लाभ हानि एवं बट्टा और प्रतिशतता, ये दोनों चैप्टर्स मैंने कंप्लीट करवा दिए हैं। जितने क्वेश्चंस मैंने सॉल्व कराए हैं, अगर उतना आपने पढ़ा है, उतना आपने प्रैक्टिस कर ली है, बस उतना आपके लिए काफ़ी है। वहीं से आपको सभी क्वेश्चंस मिल जाएंगे, उससे बाहर आपको कोई क्वेश्चन देखने को नहीं मिलेगा। प्लेलिस्ट चेक कर लीजिएगा मैथमेटिक्स की 2023 की, वहाँ पर आप लोगों को ये दोनों चैप्टर्स की वीडियोस लाइन से मिल जाएंगी। अब देखेंगे इसके बाद नेक्स्ट चैप्टर, चैप्टर नंबर फाइव, ये आपका मोस्ट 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 इंपॉर्टेंट है, ये मैं आपको पहले ही बता देता हूँ। चैप्टर का नाम क्या है, समकोणीय कार्तीय निर्देशांक, या फिर आप बोल सकते हैं निर्देशांक ज्यामिति। देखिए बहुत सारे स्टूडेंट्स अलग-अलग बुक से अपने एंट्रेंस एग्जाम की प्रिपरेशन करते हैं, तो देखिए किसी बुक में इस चैप्टर का नाम लिखा है समकोणीय कार्तीय निर्देशांक और किसी अदर बुक में लिखा है निर्देशांक ज्यामिति, तो ये दोनों ही चैप्टर्स आप लोगों के एक ही हैं, ध्यान रखिएगा। मैं आपको बता दूं इस चैप्टर से आप लोगों के एंट्रेंस एग्जाम में दो क्वेश्चन तो फिक्स है और कभी-कभी तो यहाँ से तीन या फिर चार क्वेश्चन भी पूछ दिया जाता है। 2020 का पेपर चेक कर लीजिएगा, वहाँ पे आप लोगों से इस चैप्टर से आपके एंट्रेंस एग्जाम में मैं तीन से चार क्वेश्चंस पूछे गए थे, आप लोग चेक कर सकते हैं। तो ये भी चैप्टर मैंने आपका कंप्लीट कराया हुआ है, निर्देशांक ज्यामिति के नाम से ये चैप्टर मैंने आपको पढ़ाया है। चैनल पर जाइएगा, 2023 की प्लेलिस्ट चेक कर लीजिएगा मैथमेटिक्स की, वहां पे आपको इस चैप्टर की सभी वीडियोस लाइन से मिल जाएंगी। और यहाँ से आप लोगों को आपके एंट्रेंस एग्जाम में दो क्वेश्चन जरूर देखने को मिलेंगे, ये आप लोग ध्यान रखिएगा। जो इंपॉर्टेंट चैप्टर्स हैं वही मैं आपको बता रहा हूं। और देखिए जो क्वेश्चंस मैं आपको बता रहा हूं कि हाँ इतने इतने क्वेश्चन पूछे आ सकते हैं, उसी के अकॉर्डिंग आप लोग अपनी प्रिपरेशन कर लीजिएगा। ये भी चैप्टर मैंने आपको पहले से ही कंप्लीट करवाया हुआ है। अब देखेंगे इसके बाद नेक्स्ट चैप्टर आपका है संख्या पद्धति यानी नंबर सिस्टम। यहाँ से आपके एंट्रेंस एग्जाम में एक या फिर दो क्वेश्चन पूछा जाता है, इससे ज़्यादा क्वेश्चंस नहीं पूछे जाते हैं, ये मैं आपको पहले ही बता दे रहा हूं, ध्यान रखिएगा, ठीक है। मैक्सिमम आपका दो क्वेश्चन और कम से कम एक क्वेश्चन ही पूछा जाता है इस चैप्टर से। और ये भी चैप्टर मैंने आप लोगों का कंप्लीट कराया है, केवल और केवल आपको पढ़ना है।
देखिए 50 क्वेश्चंस आप लोगों से पूछे जाते हैं मैथमेटिक्स में। 50 क्वेश्चंस में से मैं आपको बता दूं कम से कम 5 से लेकर के 7 क्वेश्चंस केवल आप लोगों के फॉर्मूले से रिलेटेड होते हैं, यानी केवल फॉर्मूला आपसे पूछ लिया जाता है कि हाँ इसका फॉर्मूला क्या होता है, मतलब आपसे केवल सूत्र पूछ लिया जाता है। तो मैं क्या करूंगा, मैथमेटिक्स के सभी चैप्टर से मैं इंपॉर्टेंट फॉर्मूले को यहाँ पे अच्छे से अलग करके मैं आप लोगों को बता दूंगा और आप लोग उन फॉर्मूलों को अच्छे से लर्न कर लीजिएगा, ठीक है। देखिए आप लोगों के सिलेबस में करीब 40 से ज़्यादा चैप्टर्स दिए गए हैं, तो देखिए इन सभी चैप्टर से, और देखिए 40 चैप्टर आपके दिए, चालीसों चैप्टर आपके इंपॉर्टेंट नहीं हैं। मैंने आपको पहले भी कई बार बताया, कुछ सेलेक्टेड चैप्टर से ही क्वेश्चंस पूछे आते हैं। तो जो कुछ सेलेक्टेड चैप्टर्स हैं वहाँ से मैं इंपॉर्टेंट फॉर्मूले को सेलेक्ट करूँगा और एक ही वीडियो में मैं आप लोगों को सभी इंपॉर्टेंट फॉर्मूले बता दूंगा और उनको याद कर लीजिएगा। वहाँ से आप लोगों को 6 से 7 क्वेश्चन देखने को मिलेंगे केवल फॉर्मूले से रिलेटेड। तो अगर आप इस टॉपिक पे वीडियो चाहते हैं तो मुझे कमेंट करके बता दीजिएगा। अब देखेंगे इसके बाद नेक्स्ट क्वेश्चन, यहाँ पे नेक्स्ट चैप्टर देखेंगे, चैप्टर नंबर 7 आपका यहाँ पे दिया है। यहाँ पे चैप्टर लिखा हुआ है औसत व साधारण एवं चक्रवृद्धि ब्याज। अब इन दोनों चैप्टर को मैंने एक में क्यों लिखा है ये भी मैं आपको बता दूं। देखिए क्या होता है, जो औसत वाला चैप्टर है यहाँ से आप लोगों के एंट्रेंस एग्जाम में एक क्वेश्चन ही पूछा जाता है। कभी-कभी क्या होता है दो क्वेश्चन भी पूछ लिया जाता है, लेकिन यहाँ पे बात की जाए अगर लास्ट 2 से 3 ईयर के पेपर को देखा जाए तो आप लोगों से एक ही क्वेश्चन पूछा जाता है, बस उससे ज़्यादा नहीं पूछा जाता। और देखिए औसत में जो गुणज वाले क्वेश्चन होते हैं ये आप लोगों से ज़्यादा पूछे जाते हैं, ये आपको ध्यान रखना है, ठीक है। कैसे क्वेश्चन पूछा जाता है मैं आपको बता दूं। अगर आपसे पूछ दिया जाए कि 7 के पहले 5 गुणजों का औसत ज्ञात कीजिए, ऐसे क्वेश्चन आपसे पूछे जाते हैं इस वाले चैप्टर से, औसत वाले से। और रही बात साधारण एवं चक्रवृद्धि ब्याज, तो इस चैप्टर से आप लोगों के एंट्रेंस एग्जाम में बहुत ही कम क्वेश्चन पूछा जाता है। एक साल पूछा जाता है, अगले साल नहीं पूछा जाता। और मैं आपको बता दूं, अगर आप यहाँ पे लास्ट 2 ईयर का पेपर चेक करेंगे तो आपको यहाँ पे क्वेश्चंस नहीं देखने को मिलेंगे इस चैप्टर से। बस आपको एक बार अच्छे से देख लेना, बेसिक कॉन्सेप्ट क्लियर कर लीजिएगा बस। और ये दोनों ही चैप्टर मैंने आपके कंप्लीट कराए हैं, केवल आपको पढ़ना है, ध्यान रखिएगा। देखिए औसत वाले चैप्टर से जो मैक्सिमम क्वेश्चन आपके पूछे आते हैं वो फॉर्मूला बेस्ड क्वेश्चन पूछे आते हैं, ये आपको ध्यान रखना है। अब देखेंगे इसके बाद नेक्स्ट चैप्टर यहाँ पे क्या दिया है, लघुत्तम समापवर्त्य तथा महत्तम समापवर्तक यानी एलसीएम एंड एचसीएफ। यहाँ से आपके एंट्रेंस एग्जाम में 1 से दो क्वेश्चन आपके पूछे जाते हैं, ये आपको ध्यान रखना है। देखिए ये भी चैप्टर मैंने आपका कंप्लीट करवाया है, इंपॉर्टेंट क्वेश्चन आंसर की सीरीज में भी मैंने आपको कुछ क्वेश्चन सॉल्व कराए हैं। जितना मैंने पढ़ाया है उतना ही देख लीजिएगा, पूरा चैप्टर पढ़ने की ज़रूरत नहीं है। देखिए मैं आपको बता दूं, कुछ सेलेक्टेड चैप्टर से क्वेश्चन पूछे आते हैं। अगर यहाँ पे अंतिम तीस दिनों में आप अच्छे से यहाँ पे जो मैं आपको बता रहा हूँ इंपॉर्टेंट चैप्टर्स की लिस्ट यहाँ से कैलकुलेट करके इंपॉर्टेंट क्वेश्चन को आप सॉल्व कर लेंगे, वहाँ पे जब आप एग्जाम देने जाएंगे ना तो मैक्सिमम क्वेश्चन पचास में से तो आप यहाँ पे पचास क्वेश्चंस में से चालीस क्वेश्चंस आसानी से सॉल्व कर पाएंगे। मैं आपको बता दूं यहाँ पे पचास क्वेश्चन आपके एग्जाम में पूछे आते हैं, तो आप लोगों को पाँच से छः क्वेश्चन या फिर दस क्वेश्चंस आउट ऑफ सिलेबस भी देखने को मिलते हैं, ध्यान रखिएगा। जैसे कभी-कभी क्या होता है कि आपके एंट्रेंस एग्जाम में आदि वाले चैप्टर से क्वेश्चन पूछ लिया जाता है, प्रायिकता से पूछ लिया जाता है, जो कि आपके सिलेबस में भी नहीं है, तो इसके लिए आप कुछ नहीं कर सकते। जो इंपॉर्टेंट चैप्टर्स बता रहा हूँ केवल इतना आपको पढ़ना है। अब देखेंगे इसके बाद नेक्स्ट क्वेश्चन, चाल समय एवं दूरी, ये आपका दिया है। यहाँ से केवल एक क्वेश्चन आपसे पूछा जाएगा, ध्यान रखिएगा कितना, केवल एक क्वेश्चन, और वो भी एकदम बेसिक लेवल का क्वेश्चन पूछा जाएगा, ये आपको ध्यान रखना है। आप दो हज़ार इक्कीस का क्वेश्चन पेपर चेक कर लीजिएगा, क्वेश्चन पेपर मैंने आपको सॉल्व भी करवाया हुआ है, वहां पे आप देखेंगे तो एकदम बेसिक लेवल का क्वेश्चन पूछा जाता है चाल समय एवं दूरी से, मतलब उतना हाई लेवल का नहीं पूछा जाता। और कभी-कभी क्या होता है, इसी चैप्टर से, चाल समय एवं दूरी वाले चैप्टर से फिजिक्स में आपका क्वेश्चन पूछ लिया जाता है, ठीक है, किसमें, फिजिक्स में आपका न्यूमेरिकल पूछ लिया जाता है, ये भी आपको ध्यान रखना। दो हज़ार इक्कीस का पेपर चेक कीजिएगा, आपको पता चल जाएगा फिजिक्स में पूछा गया था चाल समय दूरी वाले चैप्टर से एक बेसिक सा क्वेश्चन, ठीक है। अब इसके बाद देखेंगे यहाँ पे नेक्स्ट चैप्टर आपका चैप्टर नंबर टेन, जिसके आगे यहाँ पे आप तीन स्टार लगा लीजिए, मोस्ट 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 इंपॉर्टेंट है, ध्यान रखिएगा। क्यों? क्योंकि त्रिकोणमिति वाले चैप्टर से मैक्सिमम आठ क्वेश्चंस आपके एग्जाम में पूछे आते हैं, मैक्सिमम आठ, और कम से कम पांच क्वेश्चन तो पूछे ही पूछे जाएंगे, ये आपको ध्यान रखना है। अब त्रिकोणमिति में आप लोगों के एक ही चैप्टर नहीं है, ये मत सोचिएगा कि एक ही चैप्टर आपका ट्राइग्नोमेट्री से रिलेटेड है। त्रिकोणमिति से आप लोगों के दो से तीन चैप्टर्स यहाँ पे रिलेटेड हैं, और ये सभी चैप्टर्स मैंने आपको करवाए हुए हैं। जो इम्पोर्टेंट क्वेश्चंस हैं वो मैंने आपको सॉल्व कराए हैं, सेलेक्टेड क्वेश्चन सॉल्व कराए जो आपके एग्जाम में पूछे जाते हैं। तो त्रिकोणमिति से रिलेटेड जितने चैप्टर्स मैंने आपको पढ़ाए हैं, चैनल पर जाइएगा, दो हज़ार तेईस की मैथमेटिक्स की प्लेलिस्ट चेक कर लीजिएगा, वहाँ पे आपको सभी वीडियोस मिल जाएगी, और जो क्वेश्चंस कराए हैं सेम टू सेम वही क्वेश्चंस आपको अपने एग्जाम में देखने को मिलेंगे। मैं आपको बता दूं दो हज़ार बीस का जो एंट्रेंस एग्जाम हुआ था वहां पे त्रिकोणमिति से लगभग आठ क्वेश्चंस पूछे गए थे।
और जितने क्वेश्चंस मैंने कराए हुए थे त्रिकोणमिति में, आठ क्वेश्चन आए थे, आठ के आठ वही क्वेश्चंस थे जो मैंने सॉल्व कराए थे, सेम टू सेम, यहाँ तक संख्या भी नहीं बदली गई थी। तो आप अच्छे से पढ़ लीजिएगा। और इसके बाद भी 2021 में, 2022 में जितने भी क्वेश्चंस पूछे गए थे त्रिकोणमिति से, जो मैंने पढ़ाया हुआ था वहीं से आप लोगों के क्वेश्चंस आए थे, तो अच्छे से पढ़ लीजिएगा। नेक्स्ट यहाँ पे है अनुपात एवं समानुपात। इस चैप्टर को मैं यहाँ पे ज़्यादा इंपॉर्टेंट नहीं कहूँगा क्योंकि एक ही क्वेश्चन आपसे पूछा जाता है, तो एक क्वेश्चन के लिए ये चैप्टर आपका काफ़ी लेंदी है। देखिए चैप्टर तो मैंने आपको पढ़ाया ही हुआ है, ये भी चैप्टर मैंने आपका कंप्लीट कराया है, आप चाहें तो पढ़ सकते हैं, इंपॉर्टेंट क्वेश्चन कराए हैं, केवल बेसिक क्वेश्चंस को एक बार देख लीजिएगा बस। यहाँ से एक ही क्वेश्चन आपका पूछा जाता है, बहुत ज़्यादा पूछना हुआ तो दो क्वेश्चन, नहीं तो एक ही क्वेश्चन आपको देखने को मिलेगा, ध्यान रखिएगा। लेकिन जो त्रिकोणमिति वाला मैंने आपको बताया है ये जरूर पढ़ लीजिएगा। अगर इस चैप्टर को अगर आप स्किप कर देंगे ना तो आपको यहाँ पे आठ क्वेश्चन का नुकसान होने वाला है, ध्यान रखिएगा, क्वेश्चन सॉल्व नहीं कर पाएंगे। देखिए पचास में से आठ क्वेश्चन तो आपको यही देखने को मिलेंगे त्रिकोणमिति से, तो जरूर पढ़ लीजिएगा अच्छे से। अब इसके बाद नेक्स्ट है कार्य एवं समय। यहाँ से मैं आपको बता दूं केवल और केवल बेसिक लेवल के क्वेश्चन पूछे जाते हैं और वो भी एक ही क्वेश्चन आता है। देखिए चैनल पर जाइएगा, 2023 की मैथमेटिक्स की प्लेलिस्ट चेक कर लीजिएगा, वहाँ पे मैंने आपको पाँच से छः क्वेश्चन सॉल्व कराए हैं कार्य एवं समय से रिलेटेड इंपॉर्टेंट क्वेश्चन आंसर की सीरीज में। और इन पाँच छः क्वेश्चंस को अच्छे से एक बार सॉल्व कर लीजिएगा, प्रैक्टिस कर लीजिएगा। जो पाँच से छः क्वेश्चन कराए हैं यहीं से आपको आपके एग्जाम में क्वेश्चन मिल जाएगा। और अगर आप अपनी बुक में देखेंगे तो कम से कम अरिहंत की बुक में तीस से चालीस क्वेश्चन दिए हैं, तो उतना आपको सॉल्व करने की ज़रूरत नहीं है। जो पाँच छः क्वेश्चंस मैंने आपको कराए हैं केवल उतना देख लीजिएगा, और पाँच छः क्वेश्चन अगर आप सॉल्व कर लेंगे जो मैंने कराए हैं, वहीं से आपको एग्जाम में क्वेश्चन भी मिल जाएगा। अब देखेंगे नेक्स्ट यहाँ पे रैखिक एवं द्विघात समीकरण, यहाँ से आपके दो क्वेश्चन आपको देखने को मिलेंगे। इंपॉर्टेंट क्वेश्चन आंसर की सीरीज में मैंने आपको क्वेश्चन सॉल्व कराया है, पूरा चैप्टर मैंने आपको ये नहीं पढ़ाया है, मैं आपको पहले ही क्लियर कर दे रहा हूँ, केवल इंपॉर्टेंट क्वेश्चन कराए हुए हैं। तो दो क्वेश्चन आपको जरूर देखने को मिलेंगे यहाँ से। अब इसके बाद देखेंगे नेक्स्ट है आपका बहुपद एवं गुणनखंड और बीजगणितीय सूत्र। देखिए ये दो अलग-अलग चैप्टर हैं और इन दोनों चैप्टर को मिला दिया जाए तो कम से कम आप लोगों से दो क्वेश्चन ही पूछे जाते हैं, क्योंकि देखिए ये दोनों ही चैप्टर्स आप लोगों के काफ़ी टाइम टेकिंग है, ध्यान रखिएगा। इन चैप्टर्स में अगर आप क्वेश्चन को देखेंगे तो आप यहाँ पे ट्रिक भी अप्लाई नहीं कर सकते हैं।
मैं आपको बता दूं, मैंने आप लोगों को गुणनखंड करना पहले ही सिखा दिया है। अगर आपको गुणनखंड करना नहीं आता तो इस टॉपिक पर मैंने अलग से वीडियो बनाई है, पढ़ लीजिएगा। और देखिए दो क्वेश्चन में से एक क्वेश्चन तो आप लोगों को गुणनखंड यानी फैक्टर से देखने को मिले। जैसा कि मैंने आपको बताया कि गुणनखंड, गुणनखंड वाला एक क्वेश्चन आपको जरूर देखने को मिलेगा, फैक्टर करने के लिए आपको यहाँ पे दिया जाता है, ठीक है। आपको एक व्यंजक दे दिया जाएगा। जैसे मैं आपको एग्जाम्पल के तौर पे यहाँ पे समझा दूं कैसे क्वेश्चन पूछा जाता है। आप लोगों को दे दिया जाएगा जैसे x square plus five x plus six, आप इसका क्या कीजिए, फैक्टर कीजिए यानी गुणनखंड कीजिए, तो आपको इसका गुणनखंड करना होगा। ऐसे ही क्वेश्चंस आप लोगों से पूछे आते हैं। और देखिए क्वेश्चन थोड़ा आपका मॉडरेट लेवल का भी हो सकता है, ये तो बस, बस जस्ट मैंने आपको एग्जाम्पल के तौर पर समझाने के लिए बताया है, ठीक है। अब इसके बाद देखेंगे नेक्स्ट चैप्टर आपका है लॉगरिथम्स यानी लघुगणक। देखिए इस चैप्टर से आपके एक क्वेश्चन या फिर दो क्वेश्चन पूछे जाते हैं, ठीक है, एक से दो क्वेश्चन पूछा जाता है। और ये चैप्टर मैंने आपको नहीं पढ़ाया हुआ है, लेकिन ध्यान रखिएगा इंपॉर्टेंट क्वेश्चन आंसर की सीरीज में कुछ इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस कराए हुए हैं और उसी टाइप के क्वेश्चंस आपके एग्जाम में पूछे जाते हैं। तो एक क्वेश्चन या फिर कभी-कभी दो क्वेश्चन पूछा जाता है, तो इस चैप्टर को एक बार अच्छे से आप लोग पढ़ लीजिएगा। फिर इसके बाद नेक्स्ट आपका यहाँ पे है वृत्त यानी सर्कल। इस चैप्टर से आप लोगों के एंट्रेंस एग्जाम में कितने क्वेश्चन पूछे आते हैं। देखिए जो सर्कल वाला चैप्टर है ये आप लोगों के करीब दो से तीन चैप्टर कंबाइन करके दिए गए हैं। अगर इन सभी चैप्टर को मिला दिया जाए तो मैक्सिमम आपसे दो क्वेश्चन ही पूछा जाएगा और कभी-कभी तीन भी पूछ लिया जाता है, लेकिन दो क्वेश्चन तो आपसे पूछा ही जाएगा, लेकिन बेसिक लेवल के ही क्वेश्चन पूछे आते हैं, ठीक है। देखिए कैसे क्वेश्चन पूछे आएंगे। देखिए कुछ कुछ क्या होता है, थ्योरी बेस्ड क्वेश्चन भी आपसे पूछ लिए जाते हैं। जैसे आपसे क्वेश्चन पूछ लिया जाए कि अर्धवृत्त में बना कोण होता है, ऐसे आपसे क्वेश्चन पूछ लिया जाता है। क्वेश्चन क्या पूछा जाता है, आपसे पूछ लिया जाता है कि अर्धवृत्त में बना कोण होता है। चार ऑप्शन दे दिए जाते हैं। अगर आपको पता होगा कि हाँ अर्धवृत्त में बना कोण क्या होता है, समकोण होता है, तो आप तुरंत ऑप्शन पे टिक कर देंगे। तो ऐसे भी क्वेश्चंस आपसे पूछ लिए जाते हैं। देखिएगा जब आप अपनी बुक में देखेंगे, अरिहंत की बुक में कुछ इंपॉर्टेंट पॉइंट्स दिए होते हैं थ्योरी बेस्ड, वो भी आप लोग अच्छे से एक बार पढ़ लीजिएगा। फिर यहाँ पे लास्ट आपका है चैप्टर नंबर 17 मैंने लिखा है त्रिभुज और क्षेत्रमिति। मैं आपको बता दूं त्रिभुज वाले चैप्टर से आप लोगों से कैसे क्वेश्चंस पूछे जाते हैं, इस टॉपिक पर मैंने वीडियो बनाई हुई है। इंपॉर्टेंट क्वेश्चन आंसर की सीरीज को चेक कर लीजिएगा। त्रिभुज से रिलेटेड करीब मैंने आप लोगों को 10 से 12 क्वेश्चन सॉल्व कराए हैं और वही 10-12 क्वेश्चन अगर आप अच्छे से सॉल्व कर लेंगे, प्रैक्टिस कर लेंगे, तो वहीं से आपको आपके एंट्रेंस एग्जाम में क्वेश्चन मिल जाएगा। देखिए मैंने करीब 7 से 8 साल के पेपर्स को चेक किया, जिस पैटर्न के क्वेश्चन आपके एग्जाम में इस चैप्टर से पूछे जाते हैं त्रिभुज वाले चैप्टर से, वो सभी क्वेश्चन मैंने आपको इंपॉर्टेंट क्वेश्चन आंसर की सीरीज में सॉल्व करवा दिए हैं। केवल और केवल आपको पढ़ना है।
अब रही बात क्षेत्रमिति यानी मेंसुरेशन की, तो देखिए मेंसुरेशन में सबसे ज़्यादा आपको क्या करना है, सबसे ज़्यादा आपको इस चैप्टर से रिलेटेड फॉर्मूले को तैयार करना है। अगर आपको फॉर्मूला नहीं लर्न होगा तो इस चैप्टर के क्वेश्चंस को बिल्कुल सॉल्व नहीं कर पाएंगे, ध्यान रखिएगा। तो सभी फॉर्मूले इस चैप्टर से रिलेटेड प्रिपेयर कर लीजिएगा। और क्षेत्रमिति से रिलेटेड करीब मैंने आप लोगों को 25 क्वेश्चन सॉल्व कराए हैं, इससे ज़्यादा क्वेश्चन जो मोस्ट इंपॉर्टेंट है, जहां से आपके एग्जाम में क्वेश्चन पूछे जाते हैं, जिस पैटर्न से रिलेटेड पूछे आते हैं, 25 से ज़्यादा क्वेश्चन सॉल्व करा दिए हैं इंपॉर्टेंट क्वेश्चन आंसर की सीरीज में। प्लेलिस्ट चेक कर लीजिएगा 2023 की मैथमेटिक्स की, जितने क्वेश्चन कराए हैं उतना ही आप सॉल्व कर लीजिएगा। जब आप पेपर देने जाएंगे ना तो सेम टू सेम जो 25 क्वेश्चन मैंने आपको कराए हैं, इससे ज़्यादा भी कराए हैं, वहीं से आपको क्वेश्चन मिल जाएगा। ऐसा लास्ट ईयर भी हुआ था, इससे पहले भी ऐसा हुआ था, ठीक है। तो पूरी बुक यहाँ पे आपको सॉल्व करने की ज़रूरत नहीं है। अगर आप क्षेत्रमिति देखेंगे तो यहाँ पे कई चैप्टर्स आपके कंबाइन करके आते हैं और सभी से क्वेश्चन नहीं पूछे आते हैं। देखिए घन वाले आपका एक चैप्टर दिया है घन घनाभ वाला, वहां से आप लोगों से घन का आयतन, घन का आयतन, इससे रिलेटेड क्वेश्चन जरूर पूछा जाता है, ठीक है, क्योंकि फॉर्मूला बेस्ड क्वेश्चन होता है, ये आपसे पूछ लिया जाता है। आपसे बेलन से रिलेटेड क्वेश्चन पूछ लिया जाता है, आपको अनुपात दे दिया जाता है, उसी से रिलेटेड क्वेश्चन पूछ लिया जाता है। तो ये सब क्वेश्चन मैंने आपको करवा दिए हैं, केवल आपको पढ़ना है। तो कुल मिलाकर के इतने चैप्टर्स की लिस्ट मैंने तैयार की थी। अगर इतना आप अच्छे से पढ़ लेंगे, और मैं आपको बता दूं, मैं आपको यहाँ पे जितने मैंने आपको यहाँ पे चैप्टर्स के बारे में बताया है, आपको इन चैप्टर्स के सभी क्वेश्चंस को सॉल्व करने की ज़रूरत नहीं है। जितना मैंने आपको पढ़ाया है, जितना मैंने आपको सॉल्व कराया है, उतना ही पढ़ लीजिएगा, बड़े आसानी से आपका यहाँ पे मैथ का पेपर क्लियर हो जाएगा, वो भी बहुत ही अच्छे मार्क्स के साथ, ध्यान रखिएगा। अब आपको वीडियोस कहाँ पे मिलेंगी ये मैं आपको बता दूं, चैनल पर जाइएगा, UP polytechnic entrance exam 2023 की मैथ की यानी मैथमेटिक्स की प्लेलिस्ट को चेक कर लीजिएगा। जब आप प्लेलिस्ट को चेक करेंगे तो आप लोगों को करीब 140 से ज़्यादा वीडियोस देखने को मिलेंगी, चेक कर लीजिएगा, वहीं पे आपको सभी वीडियोस लाइन से मिल जाएंगी। जितने चैप्टर्स के बारे में मैंने आपको बताया है इन सभी चैप्टर्स की वीडियोस मिल जाएगी। और जो चैप्टर मैंने आपको नहीं पढ़ाए हैं, जैसे मैं आपको बता दूं रैखिक एवं द्विघात समीकरण, ये चैप्टर मैंने आपको पूरा नहीं पढ़ाया है। बहुपद एवं गुणनखंड, यहाँ सबसे मैंने आपको इंपॉर्टेंट क्वेश्चन सॉल्व कराए हैं। लघुगणक के भी कुछ इंपॉर्टेंट क्वेश्चन सॉल्व कराए हैं। तो ये सब आप लोग एक बार देख लीजिएगा। खासकर त्रिभुज और क्षेत्रमिति, इन दोनों चैप्टर से रिलेटेड जितने क्वेश्चंस आपके एग्जाम में बनते हैं वो सब मैंने आपको सॉल्व कराए हैं, जो मोस्ट इंपॉर्टेंट है, पूरा चैप्टर नहीं, केवल मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन। तो ये सब आप लोग पढ़ लीजिएगा, क्योंकि अभी आपके पास ज़्यादा समय नहीं है। तो इतना अगर आप अच्छे से प्रिपेयर कर लेंगे तो बड़े आसानी से आप 50 क्वेश्चंस में से कम से कम पैंतीस से चालीस क्वेश्चन तो आसानी से सॉल्व कर पाएंगे, ठीक है। और अगली वीडियो में मैं आपको कोशिश करूंगा फिजिक्स के इम्पोर्टेंट चैप्टर की लिस्ट बता दूं और केमिस्ट्री के इम्पोर्टेंट चैप्टर्स की लिस्ट मैं आप लोगों को बता दूं, जिससे आप लोग समय रहते अपनी प्रिपरेशन अच्छे से कर लें। क्योंकि देखिए पूरा चैप्टर आपको पढ़ने की ज़रूरत नहीं है, जैसा कि मैंने आपको स्टार्टिंग में ही बता दिया, ठीक है। मैक्सिमम चैप्टर्स मैंने आपके कंप्लीट कराए हैं फिजिक्स में, केमिस्ट्री में, मैथमेटिक्स में। प्लेलिस्ट चेक कर लीजिएगा 2023 की, वहाँ पे आपको सभी वीडियोस लाइन से मिल जाएंगे, ठीक है। मैं लगातार 2019 से आप लोगों के एग्जाम की प्रिपरेशन करवा रहा हूँ, 19 में करवाई, 20 में, 21 में, 22 में और इस बार भी मैं आप लोगों को पढ़ा रहा हूँ। तो देखिए जितना मैं आप लोगों को पढ़ाता हूँ, जो इम्पोर्टेंट होता है वही पढ़ाता हूँ, जहाँ से आपको क्वेश्चन देखने को मिलेंगे। तो आप लोग अच्छे से पढ़ जरूर लीजिएगा। बिल्कुल फ्री में मैं आप लोगों के एंट्रेंस एग्जाम की प्रिपरेशन करवाता हूँ। हमारे चैनल से पढ़ करके मैक्सिमम स्टूडेंट्स ने अपना एग्जाम क्वालिफाई किया है, वो भी बहुत ही अच्छे नंबरों के साथ और बहुत ही अच्छी रैंक के साथ। तो आप भी प्रिपरेशन करना चाहते हैं तो आप अपनी प्रिपरेशन कर सकते हैं। सिलेबस तो मैंने मैक्सिमम पहले ही कंप्लीट कराया, केवल आपको रिवीजन करना है। सो, अगर आज की वीडियो आप लोगों को पसंद आई हो तो वीडियो को लाइक करना मत भूलिएगा और साथ ही साथ हमारे चैनल Study With Abhimaan को सब्सक्राइब करना मत भूलिएगा। सो, आज की वीडियो में इतना ही, मिलेंगे नेक्स्ट वीडियो में। Thanks for watching.